हेलो दोस्तों, मैं हूं pradeep chauhan, आपका स्वागत करता हूं mantrayu में। हमारी क्लास चल रही थी साइंस का। साइंस में हमारा टॉपिक चल रहा था बायोलॉजी। बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान। उसमें हमारा टॉपिक कौन सा था? skeleton system यानी कि कंकाल तंत्र। हम स्टडी किसकी कर रहे थे? मानव कंकाल तंत्र की, यानी कि ह्यूमन बॉडी skeleton system की। पहला पार्ट में हमने आपको बताया था कि एक्सियल और अपेंडिकुलर, यानी कि दो पार्ट में डिवाइड हुआ था। एक्सियल में कौन सा था हमारा कि यहाँ का आधा पार्ट, और हमारा अपेंडिकुलर में कौन सा था हमारा हाथ पैर के हड्डियाँ थी और जॉइंट्स थे। तो हमने एक पार्ट अभी ख़त्म कर चुके हैं, उसमें मैंने बताया था कि हमारा हेड में यानी कि हमारे स्कल में कौन-कौन से हड्डी होती है, यानी कि कौन-कौन से बोन्स होते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा था कि हमारे फेशियल बोन कौन होता है, ये सब। अब जो हम लोग पढ़ेंगे आज हमारा चालू हो रहा है वर्टिकल कॉलम। उसी में एक्चुअली में आता है ये, सबसे पहले कौन आता है? वर्टिकल कॉलम, यानी कि वर्टिकल कॉलम यानी कि रीढ़ की हड्डी। वर्टिकल कॉलम क्या आता है? वर्टिकल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम यानी कि रीढ़ की हड्डी। क्या है? रीढ़ की, क्या है? रीढ़ की हड्डी। रीढ़ की हड्डी से आप समझ रहे होंगे कि हमारी रीढ़, रीढ़ आपको सबको मालूम है, यानी वर्टिब्रल इंग्लिश में कहा जाता है कि वर्टिब्रल क्या है। तो वर्टिब्रल सिंपल सी चीज़ देखा जाए तो हमारी ये चीज़ होती है, हमारी ये जो चीज़ होती है जो हमको सपोर्ट करता है, सपोर्ट करता है खड़े होने के लिए, वो होता है वर्टिकल। भाई सिंपल सी चीज़, कॉलम, कॉलम यानी आप क्या समझते हो, कोई चीज़ खड़ा है वो कॉलम हो गया। और वर्टिब्रल यानी कि रीढ़, यानी कि रीढ़ जो है हमारा सपोर्ट किससे करता है, हमारा क्या सपोर्ट करता है, खड़े होने के लिए बैलेंस करता है। तो इसमें भी कुछ हड्डियां होती हैं, कैसे होती हैं ये समझते हैं। सिंपल सी चीज़, जो हड्डी होती है ऐसे होती है, कुछ ऐसे होती है, कुछ ऐसे। इसमें कुछ छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं, ऐसे लगे होते हैं, ऐसे लगे होते हैं, जैसे कि आप फिगर में देख रहे होंगे। रीढ़ की हड्डी में ऐसे ऐसे पार्ट्स लगे होते हैं, पार्ट्स कहिए या बोन्स कहिए आप, कि इसमें कुछ ऐसे ऐसे बोन्स लगे होते हैं। ये चीज़, ये चीज़, ये बोन्स लगे होते हैं इसमें, यानी कि ये बोन्स जो होते हैं इसको भी कुछ कहा जाता होगा, इनकी भी कुछ नंबर्स होंगे, यानी कुछ संख्या में होंगी। तो जो रीढ़ की हड्डी होती है इसमें टोटल कितने होते हैं? 26 बोन्स होते हैं। कितने होते हैं? 26 बोन होते हैं।
बोन्स होते हैं। कितना होते हैं? 26 बोन, यानी कि 26 हड्डियां होती है। बट ये 26 बोन जो होता है वो किस में होता है? जो एट्यूट होता है, यानी कि व्यवसाय होता है। और 33 हड्डी किस में होती है? 33 बोन्स जो होते हैं वो किस में होता है? चाइल्ड, यानी कि बच्चों में होती है। किस में होता है? बच्चा में होते हैं, बच्चों में होती है। किस में होता है? बच्चों में। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि जो व्यवसाय है, वयस्क है जो, उसमें कितना है हड्डी? 26 हो जाती है। और जो छोटे बच्चे होते हैं, जो जन्मजात बच्चे होते हैं, उसमें कितने होते हैं? 33 हड्डी होती है। तो अब इनके कुछ नाम होगा, तो इनका कुछ नाम है कि कौन सी हड्डी क्या कहलाती है, कितने कौन सी हड्डियाँ होती हैं, उसके बारे में तो हम पॉइंट वाइज चलते हैं। आपको मैंने इतना बता दिया कि इसमें कितने हड्डी होती है, 26। 26 कितनी होती है? बोन्स होती हैं। यानी कि मेन जो होता है वो 26 बोन पढ़ा जाता है। कितना पढ़ा जाता है? 26 बोन। तो चलिए देखते हैं 26 बोन कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहले जो बोन आता है उसका नाम क्या है, पूछ लिया जाए पेपर में कि सबसे पहले जो बोन आता है उसका नाम क्या है। तो सबसे पहले जो बोन होता है, सबसे पहले जो बोन होता है उसका नाम क्या होता है? एटलस। क्या होता है? एटलस। एटलस क्या होता है? एटलस होता है। क्या नाम होता है? एटलस। उसका नाम होता है एटलस। ये सबसे छोटा यानी कि छोटा और सबसे पहले है, सबसे पहले है, ये पहले बोन होता है। क्या होता है? बोन होता है। उसके बाद जो लास्ट वाला बोन होता है उसको क्या कहता है? क्रॉक्सल। क्रॉक्सल क्या कहता है? क्रॉक्स। ये क्या होता है? सबसे लास्ट होता है। क्या होता है? लास्ट होता है, सबसे लास्ट बोन होता है, सबसे लास्ट होता है। और इसको और भी एक नाम से जाना जाता है, तो क्या कहता है इसका? पूंछ की हड्डी कहा जाता है। पू-, पूंछ की हड्डी, पूंछ की हड्डी क्या होता है कि जो मानव में होता है, जो सबसे नीचे होता है, जैसा आप फिगर में देखो हल्का सा पूंछ निकला होता है, हल्का सा, तो वो पूंछ की हड्डी कहलाती है। जानवरों में ज़्यादा होती है ये, ये जानवर आप देखते हैं तो जानवर में पूंछ होती है तो उसमें हड्डियाँ होती हैं, तो वही क्या होता है? क्रॉक्सल होती है। अब लाइन बाय हम लोग पढ़ते हैं कि कितने पार्ट में होती है ये। तो ये टोटल कितने होते हैं? चार पार्ट में होते हैं। कितना होता है? चार पार्ट में होते हैं। कौन कौन सा हड्डी होती है ये देखते हैं। तो सबसे पहले जो आता है वो क्या नाम होता है उसका? सबसे पहले जो हड्डी आता है वो होता है कॉर्विकल। कॉर्विकल। जो सेकंड आता है वो उसका नाम क्या आता है? थोरेस्टिक।
क्या नाम आता है उसका? थोरेस्टिक। क्या आता है? थोरेस्टिक। क्या आता है? थोरेस्टिक। तीसरा जो होता है वो क्या होता है? लुम्बर। चौथा जो आता है वो क्या होता है? स्केला। और जो पांचवा जो आता है वो क्या आता है? मैंने आपको बताया था क्या आता है? क्रॉक्सल। क्या आता है? क्रॉक्सल, क्रॉक्सल। अब देखिए इनकी जो संख्या होती है वो कितनी होती है? सात होती है। इनकी संख्या जो होती है वो कितना? बारह होती है। इनकी संख्या क्या होती है? पाँच होती है। और इनकी जो संख्या होती है, यदि बच्चों में बात करें, क्या करें बच्चों में, यदि बच्चों की बात करें तो इनमें भी सात होती है, इसमें भी बारह होती है, इसमें भी पाँच होती है। बट इनमें और इनमें ये क्या है? एजेड के लिए, यानी कि वयस्क के लिए, वयस्क के लिए होता है। कितना होता है टोटल? छब्बीस बोन होता है। और इनकी बात करें तो ये पाँच होता है और ये वन होता है। इसकी बात करें तो ये कितना होता है? तैंतीस बोन होता है। अब आप सोच रहे हैं कि कॉर्निकल क्या होता है, थोरेस्टिक क्या होता है, लुम्बर क्या होता है, सर्वाइकल क्या होता है और कॉक्सल क्या होता है। तो सिंपल सी चीज़, इसको क्या कहते हैं? ये जो चीज़ है ना, ये इसको कहते हैं गर्दन के पास की हड्डी। क्या कहते हैं? गर्दन के पास जो हमारी हड्डी होती है उसको क्या कहते हैं हम? कॉन्विकल कहते हैं। उसका थोरेस्टिक आता है, यानी कि वक्ष, वक्ष या छाती, छाती की हड्डी कहते हैं, छाती कहते हैं। इसको जो कहा जाता है वो क्या कहा जाता है? पूंछ, पूंछ की हड्डी। उसके बाद आता है हमारा लुम्बर, इसको कहते हैं त्रियक, इंग्लिश में कहा जाता है लुम्बर, और इसको कहा जाता है त्रियक। और जो लास्ट आता है उसको कहते हैं अनुत्रिक, अनुत्रिक हड्डी कहा जाता है। यानी कि ये नंबर्स होते हैं। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ से लगा के जो होता है हमारा जो सिर है, यहाँ से लगा के और यहाँ नीचे तक होता है, जैसे कि ये हमारा सिर है, यहाँ से लगा के यहाँ तक जो होता है हमारा, ये पूरा एक वर्टिकल कॉलम होता है, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं। तो उसमें क्या होता है, जो सबसे ऊपर वाली हड्डी होती है, बस आप इतना याद रखें, जो सबसे ऊपर वाली हड्डी होती है उसको क्या कहते हैं, कॉर्निकल कहते हैं। और जो सबसे नीचे वाली हड्डी को क्या कहते हैं, हमारा कॉक्सल कहते हैं। उसके बाद हमारे कहते हैं लुम्बर आता है। लुम्बर में क्या होता है कि बीच में जितनी हड्डियाँ होती हैं, जैसे बीच में हमारी हड्डियाँ आती जाएंगी वो इनके नाम से होते चले जाएंगे। तो ये है हमारा वर्टिकल कॉलम। तो इसमें याद करने का जो चीज़ होता है ना, मेन जो पूछता है वो कॉन्मिकल पूछता है और कॉक्सल पूछता है कि कौन सी हड्डी कहाँ पे होती है। आपको इनको भी याद रखना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि पेपर में ये पूछ लेगा इनमें कितनी हड्डियाँ होती हैं। जैसे थोरेस्टिक, थोरेस्टिक में कितनी हड्डियाँ होती हैं, करुस्की यानी कि थोरेस्टिक, जो ये छोटे छोटे पार्ट्स मिलकर बने होते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि ये जो चीज़ होता है इसमें क्या होता है, ये जो ऐसे होते हैं, ये ऐसे होते हैं, यही इनके नाम होते हैं। ये जो है इनके नाम है, इनके ये नाम है सब, ठीक है। अब इनके जो ये नाम है तो इसको भी कुछ कहा जाता होगा। ये सब मिलकर एक ग्रुप बनाती हैं, इन ग्रुप को क्या कहा जाता है, हमारा कहा जाता है, क्या कहा जाता है, वर्टिबला, वर्टिबला यानी कि करुस्की, करुस्की ये कहा जाता है इसको, यानी कि वर्टिबला कहा जाता है। वर्टिबला सब मिल के, ये सब चीज़ मिलकर इसको क्या कहा जाता है, वर्टिबला कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वर्टिबला। और इनका सबका अलग अलग होता है। ये जो होते हैं वो बच्चों में होता है और ये जो होता है व्यवसायिक में होता है, यानी कि एडल्ट में होते हैं। उसके बाद आता हमारा, अब आता है जो इसके बाद हमारा अब जो आता है, अब हमारा ये होता है जो इसके अंदर जो लगा होता है, कहने का मतलब जो रिब हमारी कहीं ना कहीं तो जुड़ी होगी, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं। तो जहाँ ये जुड़ा होता है उसका भी तो कुछ नाम होता होगा। तो अब चलते हैं उसके नाम पे। तो ये तो हमारा था वर्टिकल कॉलम, वर्टिकल कॉलम अब ख़त्म हो गया। उसके बाद हमारा आता है स्टेरम। स्टेरम आता है तो उसको देखते हैं। स्टेरम आता है, क्या आता है, एक बस छोटा सा ये पार्ट है इसका, क्या होता है, स्टेरम, स्टेरम क्या होता है, स्टेरम, एस यू स्टेरम होता है। क्या होता है, स्टेरम, स्टेरम क्या होता है, स्टेरम। बस एक ये क्या होता है, जैसे कि आप ये बीच में है ऐसे, ये हड्डियाँ जुड़ी होती है ऐसे ऐसे, ये रिब्स होती हैं। अभी रिब्स पढ़ेंगे क्या चीज़ होता है, जो चीज़ ये जुड़ी होती है ऐसे, इसी को क्या कहते हैं, स्टरम कहते हैं। स्टेरम क्या कहते हैं, स्टरम क्या कहते हैं, स्टरम, स्टरम कहते हैं। क्या कहते हैं, स्टरम। यही चीज़ होता है स्टरम, यानी कि इसको हिंदी में क्या कहा जाता है, इसको हिंदी में कहा जाता है उप उपास्थि। क्या कहा जाता है, उस्थि, ये कहा जाता है। क्या कहा जाता है, ये चीज़ कहा जाता है। ये उसास्तिक, मतलब ऐसे नाम होता है इसका, इसका ये नाम होता है। तो इसको आप इंग्लिश में याद कर लीजिए, हिंदी में कुछ नहीं आता इसका सिस्टम, बस ये आता है। इसमें जो होता है बोन्स जो होते हैं वन बोन होता है। ये क्या होता है? वन बोन होता है। कितना होता है? वन बोन होता है। वन बोन क्या होता है? केवल स्टेरम जो होता है यहाँ होता है। ये क्या होता है? वन बोन होता है। स्टेरम क्या होता है? ये वन होता है। इसके बाद जो मेन आता है वो आता है क्या? रिप्स। रिप्स यानी पसलियाँ। अब मेन जो टॉपिक आता है वो आता है रिप्स, यानी क्या आता है? पसलियाँ। तो हेडिंग डालेंगे हम रिप्स, क्या आएगा? रिप, रिप्स, रिप्स यानी कि पसलियाँ, पसलियाँ, रिप्स। अब रिप्स जो होते हैं इनमें भी तो होगा कुछ। इसमें क्या होता है, टोटल रिप्स जो होते हैं, क्या होता है, टोटल जो होता है रिप्स, टोटल जो होता है वो कितना होता है, चौबीस होते हैं। अब चौबीस तो होते हैं, लेकिन चौबीस से सब मिला के होते हैं, बट आधा पेयर इधर होता है, आधा पेयर हमारा इधर होता है। यानी कि ये जो डिवाइड होते हैं वो कितने जोड़े में होते हैं, बारह जोड़ा में, यानी कि बारह जोड़ा होता है, जोड़ा या पेयर कह लो आप, बारह जोड़ा या पेयर में होते हैं। अब कौन-कौन से होते हैं ये देखते हैं। तो सबसे पहले तो आप एक बात ये समझो कि जो ये पिंज, जो रिब्स हैं, तो एक ये पिंजरा बनाता है। क्या बनाता है? एक पिंजरा टाइप में होता है। अब आप ये सोचो कि ये क्यों होता है, इसके अंदर हमारे जो सबसे कोमल यानी सबसे सॉफ्ट अंग होते हैं यानी ऑर्गन्स होते हैं, वो हमारी सुरक्षा करता है। जैसे आप जानते हैं हमारा हार्ट इसी में होता है, लीवर हमारे इसी में होता है, लंग्स हमारे इसी में होते हैं, होते हैं ना। तो ये बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं, इनको थोड़ा भी सत, मतलब थोड़ा भी इनको एक्सीडेंटल हो जाए या थोड़ा भी इनको क्षतिग्रस्त पहुंच जाए तो हमारी जान को खतरा होता है। इसीलिए हमारा रिब्स होते हैं कि इनको सुरक्षा करते हैं, यानी पिंजरा, पिंजरा में एक तरह से सुरक्षित है। तो पिंजरा भी तो किसी चीज़ से बना होगा, तो किससे किससे बना होता है? सबसे पहले से बना होता है वर्टिबला। क्या बना? वर्टिबला, वर्टिबला, स्ट्रम और प्लस किससे बना है? कार्विकल और प्लस थोरेस्टिक। किससे बना है? थोरेक्टिक्स। इनसे मिलकर ये एक पिंजरा का निर्माण करता है। क्या बनाता है? पिंजरा। पिंजरा का निर्माण करता है पसलिया का। क्या होता है? पसलिया, पिंजरा पसलिया का निर्माण करता है। तो पूछ ले पेपर में किससे किससे मिल के बना होता है, तो वर्टिबला से बना होता है, स्ट्रम से बना होता है, हमारा थोरेकोमिकल से बना होता है और थोरेस्टिक से बना होता है। इन सबसे मिलकर हमारा एक ये पिंजरा का निर्माण करता है। देखिए ऐसे होता कुछ, ये ऐसे ऐसा बना होता कुछ, जैसे कि आप फिगर में देख रहे होंगे, ऐसे बना होता कुछ, यानी पिंजरा का निर्माण करता है। इसी में हमारे ऑर्गन्स होते हैं, ये ऑर्गन्स होते हैं हमारे, इसी में हमारे क्या होता है, ऑर्गन्स होते हैं। अब पॉइंट वाइज चलते हैं। अब पॉइंट वाइज आप देखिए, सिंपल सी चीज़, पहले तो ये आप ये लिख लीजिए, चौबीस होते हैं और बारह पेयर होता है, बारह पेयर में ये होते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट जो होता है वो आता है पह एक से लगा के कितना, दस तक, वन से लगा के टेन तक पेयर जो होते हैं, क्या होता है, पेयर्स होते हैं जो, वो क्या होते हैं, इसको क्या कहा जाता है, ट्रू। ट्रू यानी यथार्थ, यानी ट्रू क्या कहा जाता है, रिब्स कहा जाता है, ट्रू रिब्स। इसका मतलब क्या है, ट्रू रिब्स। ट्रू रिब्स का मतलब क्या है कि हमारी जो ये रिब्स हैं, इसमें जो ऊपर वाली चीज़ें हैं, ऊपर वाली, तो ये क्या है, ये फिक्स है। ये क्या है, एक तरह से फिक्स है। ये देखिए हमारा ऐसा छूने पे क्या हो रहा है, हिल रहा है, कुछ नहीं, ये बिल्कुल फिक्स है। देखा जाए ऐसा करने पे भी आप देखो तो बिल्कुल फिक्स है। बट नीचे आप जैसा चलते जाओगे तो नीचे चलते जाओगे तो यहाँ खाली स्थान आता जाएगा, आता जा रहा है यहाँ पे। तो दो जो हमारी पसलियाँ हैं, इधर से दो और इधर से दो, तो ये दो पसलियाँ हैं, तो वो यहाँ पे खाली स्थान है। भाई ये जो चीज़ है यहाँ चिपका हुआ स्ट्रीम से और पीछे से रीढ़ की हड्डी से लगा के यहाँ तक आके चिपक गया ये, यानी कि ये जो दस पसलियाँ हैं, यानी टेंस नंबर ऑफ टेंस है, तो इसमें क्या है, ये फिक्स है, यानी ये ट्रू पसलियाँ हैं। उसके बाद हमारे जो नीचे की चार पसलियाँ आती हैं, तो दो तो बिल्कुल ऐसे आता है कि जैसे हिलता रहता है, आप ऐसे छू के देखेंगे तो दो पसलियाँ तो हमारी हिलती रहती है, तो वो आती फ्लोटिंग पसली में, यानी फ्लोटिंग रिब्स में आती है। और दो जो दो होती है वो यहाँ पे क्या आती है, फिक्स नहीं होती है, तो इनको क्या कहा जाता है, फॉल्स। यानी कि जो दूसरा आता है, जो सेकंड नंबर आता है, यानी कि इलेवेंथ क्या आता है, यानी कि वन टू टेन तो ये हो गया, और जो दो पसली आती हैं, सॉरी वन से नाइन होता है, क्या होता है वन नाइन, और नाइन क्या होता है हमारा, एक से नौ हमारा ये होता है, फिर दस जो होता है, दस से ग्यारह, ये हमारा कौन सा होता है, पेयर जो होता है, जो ये हमारा पेयर होता है वो कौन होता है, फॉल्स होता है। क्या होता है, फॉल्स, यानी कि गण होता है, रिब्स। उसके बाद जो बारहवां पसली होता है वो हमारा पेयर, जो बारहवां पेयर होता है जो, वो हमारा क्या होता है, फ्लोटिंग होता है, क्या होता है? फ्लोटिंग, यानी चाल होता है, यानी रिब्स। बस रिब्स में इतना ही है, सिंपल सी चीज़ इतना ही है। क्या है कि हमारा रिब्स जो है वो क्या है, एक सौ नौ तक पेयर होता है वो ट्रू होता है, दस ग्यारहवा हमारा फॉल्स होता है और बारहवां जो हमारा होता है फ्लोटिंग होता है। बस इतना ही है रिब्स में, और कुछ भी नहीं है। बस इसमें ये पूछ लेगा कि पहला से एक से लगा कर नौ तक जो हमारी पसलियाँ या रिब्स है तो उसको क्या कहा जाता है, तो ट्रू कहा जाता है। ग्यारह बारह को क्या कहता है, फॉल्स कहा जाता है। और फ्लोटिंग कौन सी होती है, जो लास्ट की होती है। अब इसके बाद आता है हमारा, यहाँ से ये एक्सियल जो होता है ख़त्म होता है। अब आता है अपेंडिकुलर। क्या आता है? अपेंडिकुलर। अपेंडिकुलर अब देखते हैं। अपेंडिकुलर बहुत इंपॉर्टेंट है, आधा पार्ट यहाँ ख़त्म होता है इसका। अब आता है मेन अपेंडिकुलर। अब क्या आता है? अपेंडिकुलर, अपेंडिकुलर, अपेंडिकुलर यानी कि इसमें कितनी बोन्स होती है? एक सौ छब्बीस बोन होती है। कितने होते हैं? छब्बीस बोन होती है। अपेंडिकुलर जो होता है उसमें कितना होता है? छब्बीस बोन होती है। अब छब्बीस बोन होते हैं तो कैसे क्या होता है ये देखते हैं। तो छब्बीस बोन में क्या होता है, ये दो भागों में डिवाइड होती हैं। छब्बीस बोन में दो भागों में डिवाइड होती है। क्या क्या होता है? एक लिम्स होता है, लम्स होता है। क्या होता है? लिम्स। क्या होता है? लिम्स होता है। लिम्ब क्या होता है? लिम्स। क्या होता है? लिम्ब, लिम्स। और एक होता है गिर्डल। क्या होता है? गिर्डल, गिर्डल्स। एक होता है गिर्डल्स। जो लिम्स होते हैं, लिम्स, उसमें कितना होता है? एक सौ बीस होता है बोन्स। अभी हम बताते हैं लिम्स क्या होता है, और जो गिर्डल्स होता है उसमें छः होता है। आप समझिए, जो लिम्स होता है, जो लिम्स होता है वो क्या होता है? हमारे पैर और हाथ, इन दोनों हड्डियाँ होती हैं। हमारा पैर और हाथ ये दोनों की हड्डियाँ होती हैं, पैर की होती है और प्लस हाथ की होती है। बट गिर्डल जो होता है वो जोड़ने का काम करता है। क्या करता है? जोड़ने का काम। जैसे हमारे शोल्डर, शोल्डर यहाँ से जुड़ा हुआ है, जैसे आप फिगर में देख रहे हो कि आप शोल्डर ये जुड़ा हुआ है, तो ये शोल्डर कैसे जुड़ा हुआ है? ये जो हड्डी आ रही है वो हमारी क्या होता है? गिर्डल में आती है। यानी कि गिर्डल क्या होता है? जोड़ने वाली हड्डी होती है। क्या होती है? जोड़ने वाली हड्डी, जोड़ने वाली हड्डी होती है। और ये जो होता है बोन्स, इनमें ये दो भागों में डिवाइड होती हैं। क्या होता है? क्या होता है हमारा हैंड होता है, H A N D hand या फोर। ये क्या होता है? हिंद होता है, या लेग होता है। अब ये जो होते हैं इसमें 60 होता है और इसमें 60 होता है। अब 60 जो होता है मतलब कि जो हाथ मतलब हाथों के दोनों को मिलाकर वो 60 होता है और पैरों को मिलाकर वो 60 होता है। लेकिन ये क्या होता है, दो भागों में बटा होता है, दो भागों में होता है कि नहीं, 30 और 30। भाई एक हाथ में हमारा कितनी हड्डियाँ है, 30 हड्डियाँ, और इस हाथ में हमारी 30 हड्डियाँ है। पैर में भी सेम वही सही है कि इसमें हमारा इधर के हड्डियाँ 30 है और इधर के हड्डियाँ हमारी कितनी है, 30 है, यानी तीस तीस बोन्स होते हैं। यानी ये बोन्स हैं, कितने हैं, बोन्स हैं, ये भी बोन्स है, ये बोन्स हैं और ये बोन्स हैं। सेम टू सेम इसमें भी यही होगा, कितना होगा, 30 इसमें होगा, 30 इसमें होगा। तो चलिए हम सबसे पहले हैंड, हैंड पढ़ते हैं, यानी कि फोन, फोर पढ़ते हैं। तो सबसे पहले आता है हमारा क्या, अपेंडिकुलर आपका ये हो गया। तो सबसे पहले हम लिम्स पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, लिम्स। अब पढ़ते हैं फोर हैंड। सबसे पहले पढ़ते हैं फोर हैंड, फोर या हैंड। मैंने बताया इसमें कितनी हड्डियाँ होती हैं, कितनी होती हैं, 60 बोन्स होती हैं। अब 60 बोन्स होती हैं तो इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। सबसे पहले जो आता है, जो इसको ये कहा जाए, पहले हम लिख लेते हैं, उसके बाद आपको आसानी से समझा देंगे। क्या होता है, ह्यूमरस होता है, ह्यूमरस, ह्यूमरस होता है। दूसरा जो होता है वो क्या होता है, रेडियस प्लस उटला, उटला। तीसरा जो होता है वो कैप्सल्स होता है। चौथा जो होता है वो मेटाकैप्सल होता है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हमारा जो आता है वो फिंगर्स आता है। क्या आता है, फिंगर या डिजिट बोन कहते हैं इसको। अब पहले आप समझो, ह्यूमरस जो होता है, ह्यूमरस, उसमें कितना होता है, एक हड्डी होती है, यानी एक इधर होती है एक इधर होती है, ठीक। उसका उटला और रेडियस में दो होती है। कैप्सल्स में हमारी कलाई जिसको कहते हैं, क्या कहते हैं, कलाई। इसमें कितनी हड्डियाँ होती है, 8 होती है। ये जो होता है हथेली होती है, ये क्या होती है? हथेली होती है। इसमें कितनी हड्डियाँ होती है? पाँच होता है। और ये हमारा जो होता है चौदह होता है। आप जोड़ के देख लीजिए, पूरा आएगा। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं ह्यूमरस। ह्यूमरस क्या होता है? ये जो हड्डी होती है, ये ये जो ऊपर वाली हड्डी हमारी होती है, इसको क्या कहते हैं? ह्यूमरस। क्या कहते हैं? ह्यूमरस। उसके बाद आप ध्यान से इस वाली हड्डी को देखेंगे, यहाँ से लगा के यहाँ तक, ये जो दिख रही है हड्डी, ये जो दिख रही है, तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे, ध्यान से आप समझिएगा, ध्यान से आप देखेंगे तो कुछ ऐसे हड्डी आती है इसमें, ऐसे टाइप में होती है, होती है कि नहीं होती है? यानी कि एक हड्डी जो हमारी होती है तो एक तो ये सिंपल आ जाती है ऐसे, और इसी के पास एक ऐसे हड्डी आती है, ऐसे फिगर में आप देख रहे होंगे। तो जो ये हड्डी आती है, यानी यहाँ पे आप ऐसे छुएंगे तो यहाँ पे दो हड्डियाँ दिखेंगी। तो ये जो होता है वो क्या होता है? रेडियस और उटला। क्या होता है? रेडियस और उटला। उसके बाद हमारी आती है कलाई। यहाँ पे ये जो कलाई आती है, जो यहाँ जॉइंट है, ये चीज़, ये ऐसे जॉइंट है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये पूरा ये जो चीज़ यहाँ से जॉइंट होता है, तभी तो यहाँ से हड्डी बनी हुई है। तो यहाँ जो जॉइंट है, जो ये है, वो क्या होता है हमारा? कैप्सल्स। इसको क्या कहते हैं हम? कैप्सल्स। क्या कहते हैं? कैप्सल्स। कैप्सल्स में कितनी हड्डियाँ होती है? आठ, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं। उसके बाद हमारा आता है ये चीज़, हथेली। हथेली में आप देखा जाए ध्यान से तो पांच हड्डियाँ होती है। कितनी होती है? पांच हड्डियाँ, पांच हड्डियाँ होती है। उसके बाद अब आप सोचें ये भी तो पांच है हमारे फिंगर, तो फिंगर पांच कैसे हो जाएंगे? आप देखो यहाँ से एक जॉइंट है, ये हड्डी है, इसमें हड्डियाँ हैं, इसमें हड्डियाँ हैं, इसमें हड्डियाँ। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह, यानी कि ये कितने हमारी चौदह हड्डियाँ। यहाँ आप ऐसे टच करेंगे तो आपको पांच हड्डी दिखेगी। एक ये हड्डी दिख रही है, दो तीन चार और एक पाँच, पांच हड्डियाँ ये दिख रही है। यानी कि मेटाकैप्सल में क्या होती है, हथेली की हड्डी जो होती है, मेटाकैप्सल्स क्या होती है, बोन्स जो होती है, पांच बोन्स होती है। ये कितनी होती है, चौदह बोन्स होती है। ये कितनी हमारी आठ बोन्स होंगी, ये कितनी हमारी दो बोन्स होगी, और ये कितनी हमारी एक बोन्स होगी। तो ये हमारा था फोर हैंड, यानी कि फोर हैंड यानी कि हाथ की हड्डी। इसको हिंदी में लिख देते हैं हाथ की हड्डी, हाथ की हड्डी, हाथ की हड्डियाँ, हाथ की हड्डियाँ। ये तो था हमारा हाथ की हड्डी। अब हमारा जो आता है, अब हमारा जो आता है वो आता है लेग। हमारे क्या आता है, लेग आता है। अब लेग के बारे में थोड़ा समझते हैं। तो लेग के बारे में आप समझिए, बहुत अच्छा है लेग भी। जैसे कि ये समझ आया आपको कि मतलब कैसे क्या है। अब उसके बाद आता हमारा लेग, क्या आता है, लेग।
लेग या हिंद, लेग या हिंद। तो इसमें कौन कौन सा होता है? सबसे पहले जो आता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो होता है, जो पेपर में अक्सर पूछा जाता है, उसको कहते हैं फिम्बर। क्या कहते हैं? फिम्बर, फिम्बर या क्या कहते हैं? थिंग बोन्स कहते हैं। इनकी संख्या एक होती है। यानी अब आप ये सोचें एक है तो क्या है, नहीं, एक तरफ की हड्डी यानी एक पैर की हड्डी की बात हो रही है, यानी कि इसकी बात हुई तो इसकी बात हुई, तो इसको लेके इसको लेके डबल हो जाएगा, यानी कि फिम्बर है, फिमर है, फिमरस है तो इसमें क्या डबल हो जाएगा, यानी कि एक ये हो जाएगा और एक ये हो जाएगा। यानी कि इसके बारे में, यानी कि पैर जो हमारा है, वन पैर के बारे में, वन लेग के बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या था? फिमरस, फिम, फिमरस या ना फिमर्स, यानी कि इसका पहले ये नाम पूछा जाता था कि पहले सबसे लंबी हड्डी, इसको क्या कहते हैं? सबसे लंबी हड्डी, सबसे क्या है, सबसे लंबी हड्डी होती है, जिसको कहते हैं जांघ की हड्डी, जांघ की हड्डी कहा जाता है इसको। ये सबसे लंबी हड्डी होती है और ये होती है जांघ की हड्डी, हड्डी होती है, जिसको क्या कहते हैं? फिमर्स, फेमर्स। उसके बाद पहले ये पूछा जाता, अब जो पूछा जा रहा है ये पूछा जा रहा है नाम थिंग, यानी थिंग जो है सबसे लंबी हड्डी कौन हो, तो बाई चांस ये ना दिया हो, फिमरस क्या दिया है, फिमरस ना दिया हो तो इसको क्या कहेंगे? फिमरस ना दिया हो तो क्या कहेंगे? थिंग की हड्डी, क्या होगा? थिंग बोन, थिंग बोन कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? थिंग बोन। उसके बाद जो आता है वो क्या आता है? टीबिया, और प्लस क्या कहता है हमारा फ्यूबा, फ्यूबला, फ्यूबला क्या कहा जाता है? फ्यूबला। ये आता है। इनमें कितनी होती है? दो हड्डियाँ होती है। फ्यूबला में कितनी होती है? दो हड्डियाँ होती है। कितना आता है? दो आता है। उसके बाद आता है टार्सल्स, टार्सल्स। उसके बाद आता है हमारा मेटाटार्सल्स। उसके बाद हमारा क्या आता है? उसके बाद हमारा आता है फिंगर्स। क्या आता है? फिंगर। क्या आता है? फिंगर्स। एक और आता है। अब पहले तो आप ये समझो, मेटाटार्सल्स में भी कितना होता है? सात होती है हड्डियाँ। कितनी होती है? सात। उसमें आठ होती थी, इसमें कलाई में कितनी है? इसमें क्या है? सात। ये एड़ी होती है। क्या होती है? एड़ी, एड़ी की, एड़ी की हड्डी होती है। क्या होती है? एड़ी की हड्डियाँ होती है ये।
मेटाटार्सल में पाँच होती है और फिंगर में क्या होता है, चौदह होता है। तो ये तो सिंपल सा चीज़ था, पाँच होता है चौदह होते हैं, क्या होता है, बोन्स होते हैं ये। अब आप सोचें यहाँ तो सात है, यहाँ दो है, यहाँ एक है, बट एक हड्डी कहाँ गई, इसमें एक हड्डी कम है। तो जो एक हड्डी जो होती है उसको क्या कहा जाता है हमारा, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको जो कहा जाता है उसका नाम क्या होता है, पटेला, जिसको क्या कहते हैं, घुटने की कटोरी। क्या कहा जाता है, घुटने की कटोरी, घुटने की क्या कहा जाता है, कटोरी, कटोरी क्या कहा जाता है, घुटने की कटोरी। क्या कहा जाता है हमारा, घुटने की कटोरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है हमारा, क्या कहा जाता है, घुटने की कटोरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, घुटने की कटोरी। तो ये तो था हमारा लेग के बारे में, यानी कि सबसे ऊपर जो होता है जांघ जो होता है उसको क्या कहते हैं, फीमर्स कहते हैं, फीमर कहते हैं, फीमर का है या आप थिंक कहिए। उसके बाद जांघ के जो नीचे चलता है उसको क्या कहा जाता है हमारा, उसको कहा जाता है टीबिया और फिबुला। उसके बाद जो एड़ी होती है, एड़ी के पास जो हड्डियाँ होती है उसको कहा, क्या कहा जाता है हमारा, टेक्सला। और उसके बाद एड़ी के बाद जब ए, ये ए, ऐसे होती है ना, ऐसे मतलब ऐसे होती है ये, तो जो ये एड़ी होती है, ये एड़ी मतलब जैसे ये समझ लीजिए पैर हमारा, तो ये एड़ी है, तो ये एड़ी है, तो यहाँ तो ये हमारा टेक्सला हो गया, और ये जो आ गया वो फिबुला हो गया, और ये जो एड़ी के मतलब ये जो हमारे पैर के उंगलियाँ होती है वो फिंगर्स होती है, वो चौदह होती हैं। तो वही चीज़ है। और एक जो होता है क्या होता है, पटेला, यानी कि हमारा पैर है, पैर के ऊपर ऐसे मोड़ते हैं हम लोग तो यहाँ घुटना होता है, घुटना ये जो होता है यहाँ पे कटोरी लगी होती है, उस कटोरी का क्या नाम है हमारे, क्या नाम हमारा, घुटने का कटोरा का क्या नाम है, पटेला। तो ये तो हमारा लेग के हो गया। अब जो आता है इसके बाद हमारा आता है नेक्स्ट आता है, तो यहाँ से ये ख़त्म होता है। अब जो नेक्स्ट आता है वो उसको देखते हैं। अब अब जो आता है वो गिडल्स आते हैं, यहाँ पे ये ख़त्म होता है। अब जो जॉइंट्स आते हैं, गिडल्स जिसको कहा जाता है, अब गिडल्स आते हैं तो गिडल्स के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। क्या आता है गिडल्स, क्या आता है गिडल्स, गिडल्स क्या आता है गिडल्स। गिडल्स जो होता है वो क्या होता है, सबसे पहले जो होता है वो हमारा होता है, क्या होता है, पेरेट, क्या होता है, पेक्टरल, पेक्टरल गिडल होता है। क्या होता है, पेक्टरल गिडल होता है। क्या होता है, पेक्टरल गिडल, क्या होता है, पेक्टरल गिडल। पेक्टरल गिडल में जो आता है, और एक होता है हमारा क्या, पेनविक, क्या होता है हमारा पेल्विक, क्या होता है पेल्विक, क्या होता है पेल्विक, पेल्विक। बस ये दो होते हैं इनमें, एक होता है हमारा गिडल्स, एक होता है हमारा पेल्विक गिडल। क्या होता है हमारा, एक होता है गिडल्स और एक हमारा क्या होता है पेल्विक गिडल। क्या होता है पेल्विक गिडल्स, क्या था? पेल्विक गिडल। अब जो ये है पेरेट्रियल, पेट्रियल गिडल में क्या होता है, सिंपल सी चीज़, ये ऊपर वाली जो हड्डी होती है ना, ये जो चीज़ वो होती है। ये देखिए आप देखेंगे तो ये जो चीज़ है, ये चीज़ है। अब देखिए इसके दो तीन नाम होते हैं। सबसे पहला जो नाम आता है इसमें, सबसे पहला जो नाम आता है वो क्या आता है, इसमें चार होते हैं, इसमें चार होती हैं और इसमें केवल दो होती हैं, इन चार दो छः हो गई। तो इसमें जो आता है पहला आता है कॉलर बोन। क्या आता है? कॉलर, कॉलर बोन। इसको दूसरे नाम से भी जाना जाता है, क्या नाम से जाना जाता है? ब्यूटी बोन, ब्यूटी बोन। उसके बाद इसको एक और नाम से जाना जाता है, क्या जाता है, क्या नाम से जाना जाता है? कैनविकल बोन। इनकी संख्या कितनी होती है? एक होती है, यानी एक और एक क्या होती है? दो होती है। अब आप सोचें ये ब्यूटी बोन क्या है, तो ब्यूटी यानी कि ये जो चीज़ होती है ये वाली हड्डी, तो इसको मतलब ये जो हड्डी होती है इसी को हम ब्यूटी बोन कहते हैं, क्योंकि इससे क्या है, सुंदर दिखते हैं लोग, इससे क्या है, सुंदर दिखते हैं, यानी कि जो हमारे यहाँ से ये आता है तो ये हमारी सुंदरता बढ़ाती है, इसीलिए इसको ब्यूटी बोन भी कहा जाता है, कॉलर बोन भी कहा जाता है और क्या कहा जाता है, केविकल बोन भी कहा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मतलब ये जोड़ने का, ये क्या है, एक तरह से जोड़ने का, हड्डी को क्या कहता है, जोड़ने का काम करता है। क्या करता है? जोड़ने का काम करता है, जोड़ने का काम करता है। उसके बाद जो आता है, उसके बाद जो नेक्स्ट आता है इसमें वो क्या आता है हमारा, जो नेक्स्ट आता है वो क्या आता है, एस कैपला। क्या आता है? एस कैपला या शोल्डर बोन। क्या कहा जाता है? शोल्डर, शोल्डर बोन। इनकी संख्या कितनी होती है? एक होती है। शोल्डर यानी कि देखिए आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे दो हड्डियाँ आती हैं, आती हैं ना, यहाँ पे देखिए ये चीज़, यहाँ पे ये जो जुड़ा हुआ है हमारा, ये जो कंधा यहाँ पे जुड़ा होता है, ये जो चीज़ वो होती है शोल्डर बोन। तो शोल्डर बोन को क्या कहता है? एस कैप्सुला भी कहा जाता है और शोल्डर बोन भी कहा जाता है। तो ऐसे पूछ लेगा कि बताइए कि जो हमारी ये हड्डी जोड़ने के काम आती है, फिगर आजकल बहुत पूछे जाते हैं कि फिगर दे दिया गया कि बताइए इस हड्डी का क्या नाम है, तो सिंपल सी चीज़ शोल्डर बोन। शोल्डर बोन नहीं दिया तो एस कैप्सुला बोन होता है। इनकी संख्या पूछ लेता तो इनकी संख्या कितनी होती है? एक होती है। तो ये तो था हमारा कॉलर बोन। अब आता हमारा पेनविक बोन। क्या था? पेनविक बोन। पेनविक बोन जो होता है, पेनविक बोन, पेनविक बोन को पेनविक बोन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेनविक बोन कहा जाता है इसको। इनकी जो संख्या होती है वो कितनी होती है? एक होती है। कितनी होती है? एक होती है। इनकी संख्या कितनी? एक होती है। इसको एक और कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है? इसमें ही इसको जो होता है इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? कॉक्सल बोन। क्या कहा जाता है? कॉक्सल बोन कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? कॉक्सल बोन। या क्या कहा जाता है? या इसको क्या कहा जाता है? कॉक्सल बोन या कॉक्सल बोन या हिप बोन कहा जाता है। हिप बोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिप बोन। क्या कहा जाता है? हिप बोन। यानी कि इसको क्या कहा जाता है? कॉक्सल बोन या हिप बोन कहा जाता है। हिप यानी पीछे का हमारा जो हिस्सा होता है उसको हम हिप बोन कहते हैं। यानी कि जो पीछे का हिस्सा होता है ये हिप बोन होता है, यानी एक इधर का एक इधर का, यानी कि दो बोन हो गए। यानी कि हम एक तरफ का ये पढ़े हैं, क्या है ये हमारे एक तरफ का, तभी एक एक दिखा रहा है ये आपको। देखिए वन वन टू और टू दूना फोर, और इसमें क्या वन बोन है तो वन इंटू वन टू, यानी दो बोन, तो ये टोटल मिलाकर छः बोन हो गया। तो आपको समझ आया यहाँ तक कि कैसे हमारा कंकाल तंत्र की संरचना होती है और क्या-क्या इसमें चीज़ होते हैं। अब यहाँ से ये कंकाल तंत्र समाप्त होता है। बस इतना ही कंकाल तंत्र में होता है और कुछ भी नहीं है इसमें। जितनी हड्डियाँ थी हमने पढ़ ली। अब मेन जो आता है मतलब क्वेश्चंस जो बनते हैं वो मैराथन हम लोग जब चलाएंगे तो उसमें हम आपको और डिटेल बताएंगे। बस आपको इतना समझ लीजिए कि इसमें जो होता है यही डिटेल है, इतने ही डिटेल में से पूछा जाता है। जैसे कि क्वेश्चन पूछ लिया कि सबसे छोटी हड्डी कौन सी है, तो स्टेपीज होती है। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है मानव शरीर में, तो क्या होता है, फीमर होता है, फीमर होता है। उसके बाद पूछ लिया कि ह्यूमरस में कितनी हड्डी होती है, तो एक होती है। टेक्सला में कितना होता है, तो आठ होती है। तो ऐसे ही क्वेश्चन ये सब पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए क्लास इतने ही रखते हैं। आज से ये टॉपिक ख़त्म होता है। अब जो नेक्स्ट क्लास आएगी उसमें नेक्स्ट टॉपिक आएगा, नया पार्ट आएगा और नए चीज़ें आएंगे। तो दोस्तों आपको क्लास कैसे लगी? यदि क्लास आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। फिर एक बार बोल रहा हूँ, आप इसको क्लास को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट ज़रूर करिए, जिससे कि हमें पता चले कि आप कितना पढ़ रहे हैं और दूसरी बात आपको कितना समझ आ रहा है। जो चीज़ आपको नहीं समझ आ रहा हमारे दिया हुआ नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप हमारा लिंक है और प्लस हमारा टेलीग्राम है, इस पे आप ज्वाइन करिए। इस पे आप हमें कोई भी डाउट्स हो उस पे हमें भेज सकते हैं और हम उसका आपको सोल्यूशन देंगे। और प्लस हमारा जो ये पढ़ा रहे हैं इस पे भी हम आपको बताते चलेंगे कि आपके डाउट्स जो जो थे वो भी क्लियर होते चलेंगे। तो दोस्तों क्लास आज इतनी ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना, थैंक यू।